दाद को इंग्लिश में क्या कहते हैं ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। दाद को इंग्लिश में Shingles या Ringworm कहा जाता है, यानी कि दाद जो है एक प्रकार का फंगल इन्फेक्शन होता है, फंगल संक्रमण होता है, जिसमें काफ़ी खुजली और जलन होती है और यह आसानी से एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को या संक्रमित जानवरों से भी लोगों को फैल जाता है, यानी कि फंगल इन्फेक्शन होता है और एक दूसरे को फैल भी जाता है और दाद जो है एक प्रकार का चर्म रोग है। तो दाद को इंग्लिश में आप Shingles या Ringworm कहते हैं। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि दाद एक आम फंगल संक्रमण है जो त्वचा, नाखून या खोपड़ी को प्रभावित करता है, तो आप कह सकते हैं ringworm is a common fungal infection that affects the skin, nail और scalp. या अगर आप ये कहना चाहें कि यदि आपको संदेह है कि आपको दाद है तो चिकित्सीय सहायता लेना महत्वपूर्ण है, तो आप कह सकते हैं it's important to seek medical attention if you suspect you have ringworm.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।